देखे, write the first 5 multiples of 70, अब हम अगर किसी number के multiples लिखते हैं, तो हम यह लिखते हैं कि उस number से और कितने number डिवाइड हो सकते हैं, एक short में हम इस तरीके से कह सकते हैं कि अगर आपको किसी number का multiple लिखना है तो आप उस number की table लिख लिजे, कहां तक लिखना है यह question में लिखा होता है, आ 73's are 210, 74's are 280, 75's are 350, यह आपके 70 के multiples हो गए, हम इन एक example दिया, write first 5 prime numbers, आपको शुरू के 5 prime numbers लिखने हैं, तो counting हमारी कहां से start होती है, 1 से, मैंने आपको बताया था कि 1 नीदर a prime नौर a composite number, 1 जो है वो ना तो prime है ना composite है, सबसे lowest क्या है, 2 2 के बाद 3, 3 के बाद 5, 5 के बाद 7, 7 के बाद 11, हमें prime numbers लिखने हैं, और prime numbers वो होते हैं, जिनका एक factor 1 हो, और दूसरा वो खुद की table से divide हो, तो 2 अपनी ही table से जाता है, 3 भी के वल अपनी ही table से divide होता है, 5 भी के वल अपनी ही table से divide होता है, 7 भी अपनी ही table से divide होता है, 11 भी अपनी टेबल से डिवाइड होता है हमें सिर्फ फाइब लिखने थे तो हमने फस्ट फाइब लिखे है और एक्जाम्पल यहां मैंने राइड दर प्राइम नंबर विट्विन 10 और 40 आपको 10 से 40 के बीच में प्राइम नंबर लिखने यानि 10 से 40 के बीच में वो numbers लिखने हैं जो सिर्फ अपनी टेबल से डिवाइड होंगे तो देखिए पहला तो गया 11 सिर्फ अपनी टेबल से जाएगा उसके बाद 12 तो आता है 13 13 के बाद 14 आएगा 14 टू और 7 दोनों से डिवाइड हो जाता है 15 15 3 5 से डिवाइड हो जाता है 16 16 आपका 2 से डिवाइड होता है 8 से होता है 4 से होता है 16 में होगा 17 17 अपनी टेबल से जाएगा 17 के बाद 19 वो भी अपनी टेबल से जाएगा 19 वatoon 2015 होगा 23 23 के बाद 27 भी नहीं होगा 29 29 के बाद 31 31 के बाद 33 तो नहीं होगा, क्योंकि 11 से डिवाइड हो जाएगा, 35 भी नहीं होगा, 37, 37 के बाद 39 नहीं होगा, क्योंकि वो 13 से डिवाइड हो जाता है, हमें कहां तक लिखने थे, 40 तक लिखने थे, तो ये हमारे 10 to 40 के बीच में प्राइम नंबर्स हैं, जो